नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल Indian murgi palan में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, दुनिया का सबसे किफायती और कम लागत में होने वाला अगर कोई व्यवसाय हो तो उसका नाम है सिर्फ और सिर्फ मुर्गी पालन। लेकिन दोस्तों, मुर्गी पालन का व्यवसाय सबसे कम लागत में होने वाला हो या मुर्गी पालन के व्यवसाय से कम लागत में ज्यादा से ज्यादा मुनाफा भी हो, लेकिन दोस्तों कुछ गलतियां हम दोहराते हैं जिससे कि हमारा मुर्गी पालन का जो फार्म है वह कुछ दिनों का मेहमान हो सकता है। यानी कि दोस्तों अगर जिक्र करें तो हम जो मुर्गियां लेते हैं उन पर जो बीमारी है वो हमें पहचान में नहीं आती है, साथ ही में वहां पर जो मुर्गी है उन पर टीकाकरण हुआ है या नहीं यह भी हमें पता नहीं रहता है। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि जब हम मुर्गी का चुनाव करते हैं, यह चुनाव करते हुए वह मुर्गी असल में टीकाकरण उसको हुआ है या नहीं अगर यह पता नहीं होगा, हम मुर्गियां अगर पांच-पांच कलेक्ट करके बाहर से लाए तो हमारे मुर्गियों पर बीमारी हो सकती है। और ऐसी पांच दस मुर्गियां इकट्ठा करके अगर मुर्गी पालन का व्यवसाय हम कर रहे हो दोस्तों, तो हमारा मुर्गी पालन का व्यवसाय छह से लेके आठ महीने का ही सिर्फ मेहमान है। क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि मुर्गी सबसे सेंसिटिव बर्ड है और साथ ही में अगर हमारे पास 100, 200 या 500 मुर्गियां हो और उसमें से एक भी मुर्गी पर वहां पर बीमारी आ गई दोस्तों, तो हमारा टोटल फार्म डिस्ट्रॉय होने में ज्यादा दिन नहीं लग सकते। लेकिन आपको यह गलती सुधारनी होगी, या आपने जहां से मुर्गियां लाए वहां पर अगर टीकाकरण हुआ ही नहीं या आपको पता ही नहीं है कि हमारी मुर्गी पर टीकाकरण हुआ है या नहीं, या असल में हमारी मुर्गी पे कोई बीमारी है, या सीजन चेंज होते हुए जो मुर्गी पर आने वाली मुख्य बीमारियां हैं जिनमें रानीखेत, साथ ही में माटा, उसके बाद सीआरडी, डायरिया, इन सभी का एक ही यहां पर इलाज आपको बताया जाएगा। यानी कि आपको मालूम हो या ना मालूम हो, आप यहां पर व्यवसाय की शुरुआत करते हुए आपको कुछ भी नॉलेज ना हो तो एक दवा देकर भी आप आपकी टोटल मुर्गियों का टीकाकरण या वैक्सीनेशन कर सकते हैं और हमारे या खुद के मुर्गी पालन के फार्म को 80% तक सेफ कर सकते हैं। अगर इसके साथ आप जो टीकाकरण लासोटा का, गंबोरो का होता है वह भी कर दे दोस्तों, तो आपका मुर्गी पालन का फार्म 100% तक सेफ हो सकता है। लेकिन आपको यह दवा मालूम है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन आपको यह दवा जानकर लेनी होगी। तो यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखना होगा। इसको कैसे दिया जाता है और देने का क्या तरीका है यह भी बताया जाएगा दोस्तों। लेकिन आपको यह वीडियो अंत तक देखने के बाद ही वह जो दवा है वह पता चल सकती है दोस्तों। और साथ ही में दोस्तों एक सबसे बड़ी बात है कि बीमारी पता ना हो, टीकाकरण हुआ ना हो, कौन सी भी तकलीफ हमारे मुर्गी को हो तो उसका एक ही इलाज आज की दवा है दोस्तों। वीडियो आखिर तक देखो, उसके बाद आपको दवा पता चल जाएगी। और उसके साथ ही में दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, और अभी तक नहीं किया होगा तो लाइक तुरंत कर लीजिए, और साथ ही में इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए दोस्तों कि मेरे बहुत से भाई है वहां पर, किसान भाई, साथ ही में मुर्गी पालक भाई, कि जिनके पास मुर्गियां है, टीकाकरण कभी भी नहीं हुआ और उनकी मुर्गियां अगर मर रही है या इससे पहले कभी मरी है दोस्तों या एक्सपायर हो चुकी है, तो यहां पर यह वीडियो शेयर कीजिए। इसके लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Insta पर यहां पर लिंक भेजिए। आपकी एक लिंक दोस्तों वहां पर आपके मुर्गी पालक दोस्त के हर मुर्गी को बचा सकती है, और आपके मुर्गी पालक भाई की दोस्त की वहां पर मुर्गी बच गई दोस्तों तो उसका जो फैमिली का स्ट्रक्चर है वह बरकरार रह सकता है। इसलिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करने के लिए आप सिर्फ वीडियो के दाईं तरफ आइए, वहां पर एक लाल निशान दिखेगा निचली साइड को सब्सक्राइब का है, वह उसको टच कर दीजिए। उसका कलर चेंज होने के बाद बगल में एक घंटी आएंगी, उसको टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर ऑन कर देंगे दोस्तों तो आने वाला हर वीडियो आपको वहां पर जल्दी से जल्दी मिल सकता है। और साथ ही में दोस्तों कमेंट सेक्शन में आपकी समस्याएं भेजते चलिए, आपकी आने वाली हर समस्या पर वहां पर टोटली नॉलेज आपको दिया जाएगा, लेकिन अगले वीडियो के साथ आपको रिप्लाई मिलेगा दोस्तों। बेझिझक कमेंट्स भेजते चलिए और आपका रिप्लाई देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना लेकिन मत भूलिए। तो देखो दोस्तों, जब मुर्गी पालन की बात करती है तो हम मुर्गियों का चुनाव जब करते हैं तो देसी मुर्गी सबसे ज्यादा हम वहां पर खरीदते हैं। इसकी खरीद करना असल में सबसे मुनाफे का सौदा है। लेकिन दोस्तों हम क्या करते हैं कि मुर्गी का चुनाव करते हुए हमें देसी मुर्गी का चुनाव जब किया दोस्तों तो एक मुर्गी खरीदने के लिए हमें वहां पर बहुत घूमना पड़ता है। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि देसी मुर्गी पालन में देसी ब्रीड संभालना सबसे अच्छी बात है, लेकिन देसी मुर्गी मिलती ही नहीं है, इसलिए हमें वहां पर जो गांव है, देहात है, वहां से मुर्गियां लानी पड़ती है। इसलिए हमें अगर सौ मुर्गियों का फार्म भी बनाना हो तो वहां पर बीस या पच्चीस किसानों से मुर्गियां लानी पड़ती है। इसका मतलब है दोस्तों कि इसके पास चार पांच, उसके पास दो चार, ऐसे करते करते हम सौ मुर्गी और उसके पीछे पंद्रह मुर्गे लाते हैं। लेकिन इन सभी का जब हम टोटली कलेक्शन करते हैं तो क्या पता दोस्तों कि हर मुर्गी पर टीकाकरण हुआ है या नहीं। और उसके साथ ही में देसी मुर्गी में टीका करने का रिवाज हमारे भारतवर्ष में वैसे भी नहीं है, यानी आपके पास जो मुर्गियां मौजूद है उनमें ज्यादातर मुर्गियों पे टीकाकरण हुआ ही नहीं होता है दोस्तों। यानी कि आपका जो मुर्गी पालन का फार्म है वह डेंजर में है, यानी कि उस पर बीमारी अपना शिकंजा कभी भी कस सकती है, लेकिन एक दवा उसका कवच बनके, चक्र बनके वहां पर रह सकती है दोस्तों। उस दवा का नाम है R2B स्ट्रेटन।
हाँ दोस्तों, इसका नाम आपने सुना भी होगा या सुना नहीं भी होगा, लेकिन दोस्तों R2B स्ट्रेटन इंट्रामास इंजेक्शन मुर्गियों में एक ऐसी दवा है कि जिसका इस्तेमाल करने के बाद जिस तरह से हम जितने भी पाप करें उन पापों को धोने के लिए हम वहां पर गंगा में जाते हैं, उसी तरह से दोस्तों यहां पर अगर हम कितने भी यहां पर मुर्गियों पे बीमारी हो, मुर्गी कहां से भी आई हो या उस पर टीकाकरण ना हो, तो भी दोस्तों R2B स्ट्रेटन इंट्रामास इंजेक्शन देकर भी आप वहां पर 100% तक खुद की जो मुर्गी है उसको संभाल सकते हैं और उस मुर्गी का वहां पर टोटल इलाज भी कर सकते हैं। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि अगर हमारा मुर्गी पालन के फार्म में हम हफ्तेवारी जो बाजार रहते हैं वहां से मुर्गियां लाते हैं, साथ ही में बगल के जो गांव देहात हैं वहां से कुछ मुर्गियां लाती है, जो मुर्गियां वहां पर टीकाकरण उनका नहीं हुआ है, लेकिन ऐसी मुर्गियां लाने के बाद आपको यहां पर एक ही बात करने की है कि जो दवा है R2B स्ट्रेटन इसको देना है दोस्तों। और साथ ही में एक और बात करनी है दोस्तों कि R2B स्ट्रेटन इंट्रामास इंजेक्शन जिन जिन को दिया गया है उन सभी मुर्गियों को अलग करना है और जिनको देना बाकी है उनको अलग करना है। यानी जब तक R2B स्ट्रेटन नाम का इंजेक्शन दिया नहीं जाता तब तक इन सभी मुर्गियों को इकट्ठा नहीं करना है। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि R2B स्ट्रेटन इंट्रामास इंजेक्शन देकर आप 100% तक आपकी हर मुर्गी का वहां पर टोटली सिक्योरिटी यानी सेफ उनको कर सकते हैं। लेकिन यह करते हुए और एक बात है दोस्तों कि इसको देने का तरीका क्या है। दोस्तों R2B स्ट्रेटन दो तरह से दिया जाता है। R2B स्ट्रेटन देने का पहला तरीका है दोस्तों यहाँ पर इंजेक्शन के इस्तेमाल से, यानी इंजेक्शन के इस्तेमाल से आप सिरिंज के जो इस्तेमाल है इससे भी इंजेक्शन दे सकते हैं। लेकिन इंजेक्शन देने का सबसे बढ़िया फायदा एक ही रहता है दोस्तों, यानी कि जब आप इंजेक्शन देते हैं तो उसमें क्या होता है दोस्तों, इंजेक्शन से जो आप दवा मुर्गी को देते हैं वो दवा उसकी ब्लड वेंस में वैसे ही चली जाती है और जिससे कि उसके जो मुर्गी का टोटल बॉडी स्ट्रक्चर है उस बॉडी में घुल मिल जाती है। इससे आपको इफेक्ट सिर्फ 24 से 36 घंटों में दिखता है। लेकिन जो दूसरा तरीका है दोस्तों जिसमें कि आप R2B स्ट्रेटन का जो दवा है वो पानी में मिलाकर देते हैं, लेकिन दोस्तों यह इलाज उतना इफेक्टिव नहीं है। अगर आपको थोड़ा बहुत खर्चा वहां पर एडजस्ट हो सकता है दोस्तों, क्योंकि R2B जो स्ट्रेटन इंजेक्शन है थोड़ा महंगा मिलता है दवा के अलावा, तो इसका इस्तेमाल करेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। वैसे भी दोस्तों एक बात है कि हमें यहाँ पर जो टोटल रकम है इसका यहाँ पर तो हाँ थिंकिंग या विचार नहीं है, हमारा इतना ही सोचना है कि हम जो खर्चा कर रहे हैं उसका हमें रिजल्ट मिले। इसलिए दोस्तों अगर आप R2B स्ट्रेटन इंट्रामास इंजेक्शन मुर्गियों को देंगे तो इसका असर आपको 24 से 36 घंटों में दिखेगा, बशर्ते आपने यह इंजेक्शन हर मुर्गी को दिया हो। उसके साथ ही दोस्तों आप जिस जिस मुर्गे को हफ्तेवारी बाजार से लाते हैं, लाने के बाद आधे या एक घंटे में पानी पिलाने के बाद उसको इंजेक्शन देना है। आपको दिन हो रात हो वैसा कुछ भी सवाल नहीं है, क्योंकि इंजेक्शन का असर दिन में भी होता है रात में भी होता है, कुछ उसका मसला नहीं है। और साथ ही में और एक बात दोस्तों कि आप यहाँ पर अगर उसको पानी में मिलाकर देंगे दोस्तों को, इसको जो है टोटल बॉडी में मिलने के लिए, घुलने के लिए बहुत समय लगता है। तब तक जो मुर्गी पर बीमारी होती है वो अपना असर दिखा सकती है और मुर्गी वहां पर दवा का असर होने से पहले खुद का वहां पर जो टोटल है, जो body structure, body weight lose कर सकती है और खुद की जान भी गंवा सकती है। इसलिए दोस्तों आपको इतना ही कहना है कि R2B स्ट्रेटन इंट्रामास इंजेक्शन का इस्तेमाल करके आप मुर्गी हफ्तेवारी बाजार से लाए, बड़े शेड से लाए, कहां से भी मुर्गी लाओ, लाने के बाद पहले उसको इंजेक्शन दो, देने के बाद ही उसको जिसको इंजेक्शन दिया गया उस मुर्गियों के साथ उसको मिलाओ। ऐसा करने के बाद दोस्तों आपको मिलने वाला रिजल्ट 100% तक अच्छा मिलेगा। और साथ ही में दोस्तों लासोटा, जिससे कि रानीखेत की जो बीमारी वो नहीं आती है, उसके बाद जो हमारे पास गंबोरो वैक्सीनेशन है जिससे कि माटा बीमारी नहीं आती है, उसके साथ सीआरडी के लिए टाइलोसिन है, इंट्राफ्लॉक्सिन है, टाइलोटाइन है और साथ ही में ब्रोटान, वाइमेरल, इनका इस्तेमाल करेंगे तो दोस्तों आपका मुर्गी पालन का फार्म 100% तक सेफ रह सकता है। और साथ ही में दोस्तों जब हम बरसात से लेकर वहां पर सर्दियों में, सर्दियों से लेकर धूप या गर्मियों में जाते हैं, यानी कि सीजन चेंज होता है तो मुर्गियां खुद को एडजस्ट सीजन के बाद नहीं कर सकती, इसलिए उनको पहले 15 या 20 दिनों में वहां पर जो बीमारियां वो आती है। अगर आप सीजन चेंज होते हुए हर मुर्गी को R2B स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन देंगे या साथ ही में हर 90 दिन के बाद R2B स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन देंगे दोस्तों, तो आपके फार्म की मुर्गी का जो मॉर्टेलिटी रेट है वह घट जाएगा। और एक बात सोच लो, जान लो कि दोस्तों एक बार आपके फार्म की मुर्गियों का वहां पर मॉर्टेलिटी यानी मरने का रेट ही कम हो, हो गया या आपके फार्म की मुर्गी मरी ही नहीं दोस्तों, तो आपका क्या लॉस होगा क्या? 100% तक नहीं दोस्तों। लेकिन आप अगर R2B स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन साथ ही में टीकाकरण को भूल जाएंगे दोस्तों, तो आप 6 से लेके 8 महीने, ज्यादा से ज्यादा साल डेढ़ साल में खुद का टोटल फार्म वहां पर लूज आउट भी कर सकते हैं। आपको डराना यहां पर मेरा टोटली काम नहीं है, सिर्फ आपको सचेत करना इतना ही मेरा काम है दोस्तों। इसलिए आपके लिए यह वीडियो बनाया, क्योंकि आपको अगर ए से लेके जेड तक कुछ भी जानकारी मुर्गी पालन में ना हो तो भी आप R2B स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन का इस्तेमाल करके खुद का फार्म सेव कर सकते हो।
तो दोस्तों आज का यह वीडियो R2B स्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन का आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। आपके फार्म के लिए आप सभी दोस्तों को तहे दिल से वहां पर बेस्ट ऑफ लक दोस्तों। और कुछ समस्या अगर आती है तो उन समस्या को वहां पर भेजते चलिए कमेंट सेक्शन में। जैसे आपके कमेंट्स आएंगे आपको आने वाले वीडियो के साथ रिप्लाई मिलेगा। लेकिन अगला वीडियो देखने के लिए आपको इतना ही करना है कि वहां पर दाई साइड को निचली तरफ आने के बाद सब्सक्राइब करके लेना है। सब्सक्राइब करने के लिए लाल निशान दिखता है, उसको टच करना है। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटे आएंगे, उसको टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को भी आपने ऑन कर दिया तो आने वाला हर वीडियो आपको वहां जल्दी से जल्दी देखने को मिल सकता है। और लाइक रह गया होगा दोस्तों तो लाइक करो और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि यह वीडियो ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में शेयर करो। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Facebook, Telegram group और इंस्टा का इस्तेमाल करते रहो। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेके मैं आपका दोस्त uday lad आपके चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN में मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर मुर्गी पालक भाई, किसान भाई को तहे दिल से बहुत बहुत।